इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
फरवरी का मुआहिदा और उससे पहले अजीत डोवल जो हैं वो अचानक वो काबुल पहुंच गए। फिर यानी उनको तीन दिन का उन्होंने दौरा किया काबुल का, और काबुल का जो दौरा है उसमें उनकी अशरफ गनी से भी मुलाकात हुई है, सदर अशरफ गनी से मुलाकात हुई है, उनकी वहाँ पे अब्दुल्ला अब्दुल्ला से मुलाकात हुई है, उनकी जो है वो वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात हुई है, उनकी एनडीएस के सरबराह जो अहमदुल्ला मोहिब है उनसे मुलाकात हुई है, मोहम्मद अतमर से मुलाकात हुई है, और नायब सदर उनके अमरुल्ला सालेह उनसे भी मुलाकात हुई है।
ठीक है।
अच्छा, अमरुल्ला सालेह और ये उनकी स्टेटमेंट्स वगैरह आई हैं वहाँ पे, ठीक है ना, कि अच्छा ये कभी गए नहीं, यानी जब से ये पीस प्रोसेस और ये सारा शुरू हुआ ये ये इनका कोई काबुल का दौरा नहीं हुआ।
हम्म। ठीक है।
और ये बड़ा लो कहते हैं बिल्कुल खामोशी के साथ, हाँ नहीं लोकी तो नहीं रहते, लेकिन ये गए बड़ी खामोशी से, नहीं अनाउंस नहीं किया हुआ था पहले कि कोई इस मरहले पे अचानक ये वहां पे जाएंगे।
लोग ही रहते हैं। अच्छा।
इसमें दो बात दो तीन बातें बड़ी इंटरेस्टिंग हो रही हैं इस वक्त दुनिया में, अमेरिकन इलेक्शन से रिलेटेड ही जो हालात हैं इस दौरान। एक तो ये है कि ये वहां पहुंचे और इन्होंने Pakistan को डिस्कस किया और Pakistan को ही डिस्कस किया।
अच्छा।
हाँ, और उनके उनका जो मीडिया है, जो भारत का मीडिया है, उसने रिपोर्ट यही किया कि जी इन्होंने वहां पे अजित डोवल ने Pakistan के मसले को उठाया, Pakistan के मसले को उठाया, Pakistan को डिस्कस किया, Pakistan
चाइना के बारे में कुछ नहीं बोल रहे कुछ
नहीं, चाइना के बारे में बात नहीं करेंगे और जूते खाएंगे। Pakistan से भी खैर बात करेंगे तो जूते खाने के इम्कान तो इधर से भी हैं, लेकिन बहरहाल वो उधर से जूते काफ़ी हैं फिलहाल, for the time being till further orders. <laughs> अच्छा, तो बात यह कि फिर Pakistan का जिक्र किया, तो Pakistan का जो जिक्र किया वहां पे, तो उसके बाद उनके जो अमरुल्ला सालेह हैं उन्होंने फिर बीबीसी को इंटरव्यू दिया है आज एक, और बीबीसी को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा है कि जी अमेरिकन जो हैं वो, जो अमेरिकन ने US has conceded too much to Taliban says Afghan vice president, उन्होंने कहा कि जी आ, बहुत ज़्यादा मराआत दे दी हैं अमेरिका ने तालिबान से बातचीत करके।
हम्म।
साथ ही ये हुआ है कि दो सूबों में आज वहां पे अटैक्स हुए पुरतशद्दुद वाक़यात हुए हैं। अच्छा इन्होंने भी कहा है कि अफगानिस्तान में सुकून नहीं आने जा रहा। ठीक है अमरुल्लाह सालेह ने कहा है कि अचानक अभी ये 2000 ट्रूप्स ढाई हज़ार ट्रूप्स ले गए निकाल के, और ये तो ये क्या है?
जी।
तो अफगानिस्तान इस वक्त एक अजीब आप समझेगा आतिश फशां है, क्योंकि ख़ास तौर पे एक तो वहीं तशद्दुद ज़्यादा था, फिर उसके बाद वो दोहा की अमन टॉक्स तो बिल्कुल फेल, और फिर इंडिया इस वक्त आ ही नहीं सकते अजीत डोभाल जब तक उनको अमेरिका की तरफ से इशारा ना किया गया हो। आपको याद होगा कि ज़लमे खलीलज़ाद दिल्ली गए थे और उन्होंने कहा कि कहा था कि आप ज़रा पीस प्रोसेस को सपोर्ट करें, लेकिन उस वक्त फिर चुप हो गया था इंडिया। अब इंडिया दोबारा उधर एक उधर धबरदू शुरू है अमेरिका में, तो वो दोबारा वहाँ पे उन्होंने एंट्री मारी है।
एक्टिव हो गए।
अच्छा, अब इस दौरान जो है वो एक तो ये बात बड़ी देखने वाली है कि वहाँ पे क्या जाहिर है कि Pakistan के हवाले से बात हुई। दूसरी जो बात है वो ये कि तशद्दुद बढ़ गया वहाँ पे। तीसरी एक बड़ी स्ट्रेटेजिक किस्म की मूव हो रही है, उस मूव को मैं अभी उसके ऊपर ज़रा खुल के बात करेंगे।
हम्म।
जो सेंट कॉम है, सेंट कॉम यानी वो मुल्क जिनमें आप देखें मशरिक वुस्ता आता है, अफगानिस्तान भी आता है और Pakistan भी आता है, इसराइल नहीं आता था।
हम्म।
इसराइल यूरोप यूरोप का यूरोकॉम के अंडर आता था, ठीक है।
अच्छा।
इसराइल को सेंटकॉम में डाल दिया है, ठीक है ना।
अच्छा।
तो इसराइल जो है, क्योंकि इसराइल यूरोप यूरोकॉम में था, लेकिन वो फड्डे सारे जो हैं वो उनके अभी हालिया दिनों में भी शाम में और सीरिया में और मशरिक वुस्ता इधर, तो एक तरह से ये जो मूवमेंट है इसको मेरे नहीं ख्याल कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को कोई इतराज़ होगा इस बात पे, क्योंकि वो बनता नहीं था शायद। मैंने आपसे कहा ना ये जो जो मुख्तलिफ कॉम्स बनाई हैं ये शायद आगे आने वाले दिनों में, जैसे एक नया मैंने आपसे कहा था, कल भी हमने बात की कि इंडो पैसिफिक कोऑर्डिनेटर एक नई पोस्ट बनाई गई है वहां पे जो कि इस रीजन को देखेगी, लेकिन वो अगर इंडो पैसिफिक है तो फिर वो इंडो पैसिफिक में Pakistan तो नहीं है।
नहीं है, India है।
अच्छा हाँ, वो पैसिफिक कॉम में है, लेकिन फिर इंडिया अगर उधर है तो फिर इंडिया जो है वो अफगानिस्तान में क्या कर रहा है?
हम्म।
मतलब इंडिया फिर अफगानिस्तान में क्या कर रहा है? इंडिया तो फिर उधर होना चाहिए, तो इंडिया इधर है, तो फिर इसका मतलब और सवाल ही पैदा नहीं होता कि अमेरिकन ब्लेसिंग के बगैर यहाँ पे हो इंडिया। लेकिन सूरत हाल पहले से मुख्तलिफ है।
हम्म।
आ, इंडिया आ, हालत जंग में है इस वक्त, ना सिर्फ ये कि Pakistan के साथ मुसलसल एक जिसे कहना चाहिए लो इंटेंसिटी कॉन्फ्लिक्ट तो चल रहा है, लेकिन वो अब चाइना के साथ भी एक बड़े कॉन्फ्लिक्ट में है।
हम्म।
तो जो भी मुल्क अब बात करेगा India से, तो इसका मतलब है कि वो चाइना के दुश्मन के साथ बात कर रहा है। ये अपने ज़ाहिर दुनिया को जहन में रखना होगा। मतलब हम भी अगर फ़र्ज़ करें Pakistan का भी कोई पीस प्रोसेस आने वाले दिनों में और शुरू होना चाहिए, अल्लाह करे कि मुज़ाकरा अमन, तो हम भी जब बात करेंगे तो हमारी पोजीशन वो नहीं होगी जो आज से दो साल पहले या साल पहले थी। साल पहले तो ये था कि जी India के साथ एक टेंशन चल रही है, अमन मुज़ाकरात हुई। अब हम बात करेंगे तो उसमें हम चाइना को मद्देनज़र रख के रियासत Pakistan को बात करनी पड़ेगी, क्योंकि अब उनकी जंग चल रही है चाइना के साथ, ठीक है ना।
हम्म।
तो अब अगर अफगानिस्तान भी बात करेगा तो एक साल पहले वाले अजीत डोभाल से वो बात नहीं कर रहा, अब वो एक ऐसे मुल्क से बात कर रहा है, अशरफ गनी हो या अब्दुल्ला अब्दुल्ला हो, हमारे सारे यानी हम तो वहाँ पीस की बात करें, लेकिन ये सब जहन में रखें कि ये उस मुल्क के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर से बात करें जो कि चाइना से लड़ रहा है। और चाइना का बॉर्डर लगता है अफगानिस्तान के साथ, छोटा ही सही लगता है।
हम्म।
चाइना की एक, चाइना में ये पीस डायलॉग्स और तालिबान और सारा जो है वो बीजिंग और रशिया में हुआ है।
जी, बात करते रहे।
तो इस बात को चाइना और मॉस्को कैसे देख रहा है अफगानिस्तान के अंदर इस मूव को, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरी जो बात है वो ये है कि एक तो ये डेवलपमेंट्स, फिर उधर यानी अब देखें चार पांच दिन रह गए हैं, पंद्रह हो गई तो बीस तारीख, तो पाँच चार दिन पाँच दिन, अब चार पांच दिन जो है ये अमेरिका के अंदर अभी तक कोई सर पैर समझ नहीं आ रहा कि हालात वहां किस तरफ जाएंगे।
जी, बीस तारीख को है, आज पंद्रह है।
अ, जो ट्रम्प साहब हैं, ट्रम्प साहब बड़ी हद तक महदूद कर दिए गए हैं व्हाइट हाउस के अंदर, क्योंकि अमेरिकन को।
यहाँ पर ख़त्म, आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो Pakistan के इस बेवकूफ़ को आपने सुना, ये बेवकूफ़ का नाम है डॉक्टर शाहिद मसूद। ये इस तरीके की मतलब फेक स्टोरी, फ़नी स्टोरी बनाता रहता है, जिसका मतलब आप समझ लें कि काल्पनिक होती हैं ज़्यादातर, उनका सच्चाई से कोई लेना देना नहीं है। तो दोस्तों, इस पत्रकार ने जो रिएक्शन दिया है अपना अजीत डोभाल के अफगानिस्तान दौरे को, उसको लेकर तो आप डेफिनेटली हंसे होंगे कि ये इसी तरीके की बात करता है। पाकिस्तानियों की एक सोच है, अगर भारत ईरान जाए तो अफगानिस्तान जाए तो अरब जाए तो बस जंग की बात करने गया, Pakistan को आइसोलेट करने गया, ये वो, मतलब ये लोग आप समझ ही नहीं सकते कि इनकी इससे आगे इनकी सोच है ही नहीं। और आपको बता दें कि आपको पता है अफगानिस्तान भारत के रिलेशनशिप कितने डीप हैं। भारत का एक प्रोजेक्ट चल रहा है, काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है, चाबहार पोर्ट से जो भारत को मतलब पहले मुंबई से जाना है चाबहार जो ईरान का एक पोर्ट है वहाँ से, फिर वहाँ से रेलवे लाइन बिछाकर अफगानिस्तान पहुँचना और अफगानिस्तान के बाद इसे सेंट्रल एशिया तक पहुँचना है। तो ये रूट आपको पता होगा, इसमें भारत, अफगानिस्तान और ईरान तीनों पार्टनर हैं।
हालांकि अगर भारत के पास पीओके होता तो शायद ये रूट काफ़ी सस्ता पड़ता, सीधे पीओके से अफ़गानिस्तान, अफ़गानिस्तान से सेंट्रल एशिया। लेकिन कोशिश करेंगे कि बाद में भारत के पास वो रूट आ जाए। तो अजीत डोभाल के अफ़गानिस्तान दौरे को लेकर इसने इस तरीके की घटिया बातें करी हैं कि भारत जंग में है और बेवकूफ़ जूते पड़ेंगे। इस तरीके की बात इस इन जैसे बेवकूफ़ों के मुंह से ही निकल सकती है, जिनको बहुत जम जम के जूते पड़े हैं चार जंगों में। इनके जनरलों ने यहाँ पे जूते पॉलिश किए हैं, छः महीने तक कैद में रहे हैं यहाँ पे, छः महीने तक इन इनके जनरलों ने पत्थर तोड़े हैं, उनने अच्छे जूते भी खाए हैं। तो ये लोग तो जूते वाली बात करेंगे ऑब्वियसली, इनसे अच्छा जूते खाने वाला तो कोई दुनिया में होगा नहीं। वो तो अब पॉलिटिकली तिरानवे हज़ार सैनिक इनको मिल गए, नहीं तो वो भी आज तक भारत में यहीं पे जूते खाते खाते यहीं पे कब्रें बन जाती उनकी। तो दोस्तों इस तरीके की बातें इन्हीं की तरफ से हो सकती हैं। आपको पता है भारत और चाइना में टेंशन है, लेकिन ऐसा कुछ तो है नहीं कि बिल्कुल मतलब तोप तोप लेके दोनों सेनाएं खड़ी हैं। होती है टेंशन, यहाँ से यहाँ से वो पेट्रोलिंग के दौरान होता है। Pakistan के साथ तो भारत का जब से Pakistan बना है तब से भारत और Pakistan के जम्मू कश्मीर एलओसी पर हमेशा टेंशन रही है, बाकी बॉर्डर तो शांति रहता है। तो इस तरीके की बातें ये बेवकूफ़ लोग करते ही रहते हैं, आपको पता है। और India का अफ़गानिस्तान विज़िट, आपको पता है India ने अफ़गानिस्तान में कितने सारे डेवलपमेंट के काम किए हैं। India ने वहाँ की पार्लियामेंट बनाई है, वहाँ पर बहुत सारे स्कूल और ऐसी ऐसी चीज़ें की हैं। हालांकि आपको पता है ये चीज़ें अमेरिका ने भी वहाँ पे नहीं की हैं। अमेरिका भी वहाँ पर आपको पता है आर्मी लेकर आया है और अब शायद वहाँ पर आर्मी विड्रॉल कर ले या कुछ कुछ आर्मी बस रखे खाली काबुल में। तो Pakistan ने तो अफ़गानिस्तान को बर्बाद ही किया है। Pakistan ने अफ़गानिस्तान में जिहाद फैलाया रशिया के ख़िलाफ़। उसके बाद क्या हुआ, अफ़गानी विस्थापित हुए, लगभग लगभग आज तीस लाख पाकिस्तानी अफ़गानिस्तान में विस्थापित होकर Pakistan में आ गए हैं और बेचारे बहुत छोटे छोटे काम कर रहे हैं, बहुत छोटे छोटे काम आप समझ सकते हो। और उन्हें भी ये लोग निकालने की तैयारी कर रहे हैं, आप समझ रहे हैं। जो जैसे कि आप रोहिंग्या में India को निकाल, India से रोहिंग्यान को निकालने की बात होती है, वहाँ पर ऐसी बात होती है, लेकिन वो लोग यहाँ पर रोहिंग्यान को निकालने का विरोध करते हैं, लेकिन उनको विरोध नहीं करते, जबकि वो बेचारे इन लोगों के जिहाद।